यदि आप जीवन बीमा नहीं खरीदना चाहते, आप insurance policy नहीं लेना चाहते, तो बहुत अच्छी बात है। मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ, आपको insurance policy कभी भी नहीं लेना चाहिए। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज आप दिन रात जितनी भी मेहनत करते हैं, जो भी काम करते हैं, उससे जो भी पैसा कमाते हैं, यानी आज आप जो भी काम करते हैं, जो भी पैसा कमाते हैं, ये पैसा आप किसके लिए कमाते हैं? आप इतनी मेहनत जो करते हैं किसके लिए करते हैं? मैं जानता हूँ आपका जो जवाब होगा वो यही होगा कि मैं इतनी जो मेहनत करता हूँ, जो पैसा कमाता हूँ, वो अपनी फैमिली के लिए कमाता हूँ, अपने परिवार के लिए कमाता हूँ। यानी यदि देखा जाए तो आपके परिवार के जो भी आज के खर्च होंगे, खाने पीने के खर्च, घर के किराए के खर्च, व मेडिकल वगैरह के खर्च, व बच्चों की स्कूल की फ़ीस, यानी छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा जो भी खर्चा होगा आपके परिवार में, उस खर्चे को मैनेज करने के लिए जो पैसा लगता है वो पैसा आप कमा कर ला कर देते हो। यानी आप जो भी मेहनत करते हो, जो भी आप पैसा कमाते हो, वो आप सिर्फ अपने परिवार के लिए कमाते हो। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ, आप हो तो आपकी कमाई है, जिससे कि आपका घर के जो भी खर्चे हैं वो बहुत ही आसानी से मैनेज हो जाएंगे। लेकिन दो पल के लिए आज आप सोच के देखो, आज आप हो तो इन सभी खर्चों को बहुत ही आसानी से आपका परिवार मैनेज कर सकता है, क्योंकि आप इनकम कमा कर ला कर देते हो। लेकिन भगवान ना करे यदि आपके साथ कुछ अनहोनी हो जाती है, आपके जीवन का अंत हो जाता है, तो उस कंडीशन में आपके परिवार को जो ये पैसा मिलता था क्या लगातार मिलता रहेगा? अब आपका जो जवाब होगा वो यही होगा कि नहीं, हमारे रहने के बाद जो इनकम है ये कहाँ से आएगी, ये बंद हो जाएगी, ये नहीं आएगी। लेकिन मैं आपको एक सच बात बताऊं, आपके ना रहने पर आपकी जो इनकम है ये तो बंद हो जाएगी, लेकिन आपके जो परिवार के खर्चे हैं, बच्चों की स्कूल की जो फीस लगती है, घर के जो मेडिकल के खर्चे होते हैं, यानी छोटे से छोटा और जो बड़े से बड़ा खर्च होता है, ये कभी भी पोस्टपोन नहीं होते हैं, ये कभी भी आगे नहीं बढ़ाए जा सकते हैं। यानी यदि आपके परिवार में जो आज खर्चा लगता है महीने का दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, ये कंटिन्यू लगता ही रहेगा। देखा जाए तो ये खर्चा बढ़ सकता है लेकिन कभी कम नहीं होगा, क्योंकि ना तो बच्चों की स्कूल की फ़ीस कम की जा सकती है, ना ही घर के मेडिकल के खर्चे, किराए के खर्चे, खाने पीने के खर्चे, यानी किसी भी खर्चे को कम नहीं किया जा सकता। और आने वाली महंगाई को यदि देखा जाए तो ये जो खर्चे हैं इन्हें मैनेज करने के लिए ज़्यादा पैसों की आवश्यकता होगी। यानी आप आपके परिवार को जितना पैसा कमा कर देते थे उससे भी ज़्यादा पैसों की आवश्यकता होगी। तो अब आप ही सोचिए, आपके ना रहने पर आपका परिवार बिना पैसों के घर के जितने भी छोटे बड़े खर्च हैं उन्हें किस तरह से मैनेज करेगा। हो सकता है घर के खर्चों को मैनेज करने के लिए, पैसों का इंतज़ाम करने के लिए आपके परिवार में से आपकी वाइफ को काम करना पड़े, या घर में आपके बूढ़े पिताजी हों तो आपके पिताजी को काम करना पड़े। यानी घर के खर्चों को मैनेज करने के लिए किसी न किसी को तो काम करना ही पड़ेगा, क्योंकि जब कोई काम करेगा तो ही घर में इनकम आएगी और इनकम आएगी तो उससे घर के खर्चे मैनेज होंगे।
तो अब मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप एक insurance पॉलिसी लेकर रख लेते हैं तो भगवान ना करे लेकिन यदि कभी आपके जीवन का अंत हो जाता है तो उस कंडीशन में आपकी फैमिली को इतना पैसा मिल जाएगा जो यदि आपका परिवार बैंक में भी रख देता है तो उसका जो ब्याज आएगा वो उतना ही होगा जितना कि आप हर महीने अपने परिवार को पैसा कमा कर ला कर देते थे। यानी आपके ना रहने पर भी आपके परिवार को हर महीने आपकी वो इनकम मिलती रहेगी जो आप हर महीने कमा कर देते थे। तो यदि आप ये बेनिफिट लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक insurance पॉलिसी लेना पड़ेगी। और यदि आप एक insurance पॉलिसी नहीं लेना चाहते हैं तो आपके पास इतना पैसा होना चाहिए कि आपके ना रहने पर भी यदि आपकी फैमिली उन पैसों को बैंक में रख दे तो उसका जो ब्याज है वो इतना आए जिससे कि हर महीने वो इनकम आती रहे जो आप अपनी फैमिली को कमा कर देते थे, जिससे कि घर के सारे खर्चे अच्छे से मैनेज हो जाएं। अब यदि आपके पास इतना पैसा है तो बहुत अच्छी बात है, आप insurance पॉलिसी मत लीजिए। लेकिन यदि आपके पास इतना पैसा नहीं है तो आपको बिल्कुल भी देर नहीं करना चाहिए। आपको आज ही अपने insurance एडवाइज़र को बुलाकर अपनी एक सही insurance पॉलिसी ले लेना चाहिए, जिससे कि कभी भी आपके परिवार को किसी भी तरह की आर्थिक तंगी का सामना ना करना पड़े।